हमारे साथ इस वक्त बातचीत करने के लिए मौजूद हैं दिल्ली सरकार के रेवेन्यू मिनिस्टर kailashgehlot, जो कि आईटीओ घाट का दौरा करने के लिए पहुंचे हैं। सर, किस तरीके की तैयारियां जो है इस बार आईटीओ घाट पर होने जा रही हैं?
नहीं, बहुत अच्छे इंतजाम किए जा रहे हैं और बड़ी खुशी की बात है कि दो साल के बाद एक बार फिर दोबारा माननीय सीएम arvindkejriwal जी के नेतृत्व में अलग अलग जगह ग्यारह सौ साइट्स पे दिल्ली सरकार द्वारा बहुत बढ़िया इंतजाम किए जा रहे हैं। सभी दिल्ली वासियों को chhath puja की ढेर सारी शुभकामनाएं। और as a revenue minister I ensure कि जो भी arvindkejriwal जी के जो आदेश हैं उनकी बहुत अच्छे तरीके से पालना हो। Within last, uh, two weeks, multiple meetings I have taken with all the uh, authorities and area D Ms, uh, divisional commissioner, और uh, मेरे ख्याल से बहुत बढ़िया तरीके से इंतज़ाम हम करेंगे।
सर, एक कंफ्यूजन है घाटों को, आ, में पूजा को लेकर के कि NGT के आदेश है कि घाटों पे पूजा नहीं हो सकती, उसको लेकर के क्या कंफ्यूजन है, किस तरीके से आप दूर कर रहे हैं? क्या
नहीं, कोई कंफ्यूजन वाली कोई बात नहीं है। जो भी हमारे डेजिग्नेटेड घाट्स हैं उन पे बहुत बढ़िया तरीके से इंतज़ाम किए जा रहे हैं। हाउएवर कीपिंग इन माइंड जो NGT के ऑर्डर्स हैं, क्योंकि NGT के जो ऑर्डर्स हैं उनकी भी हमें पालना करनी है, तो उसको देखते हुए एरिया डीएम्स, थोड़ा बहुत अगर ज़रूरत पड़ी तो उस घाट को आसपास कहीं शिफ्ट करें। कहीं जैसे ईस्ट में दलदल है वहाँ पर, तो ऑब्वियसली वहाँ हम पब्लिक को नहीं अलाउ करेंगे क्योंकि वो सिक्योरिटी रीज़न है और उसको एक हैजर्ड भी है, तो उसको हम आसपास नियर बाय लोकेशन पे शिफ्ट कर दे रहे हैं। लेकिन मैं फिर दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि बहुत बढ़िया तरीके से सारे इंतजाम किए जा रहे हैं। मैं पर्सनली एक एक चीज़ को मॉनिटर कर रहा हूँ और जैसे कि सीएम साहब ने कहा कि इस बार बड़े धूमधाम के साथ chhath puja को मनाएंगे।
एक आखिरी सवाल, कालिंदी कुंज घाट को लेकर के भी सवाल खड़े हो रहे हैं कि जो टॉक्सिक्स को लेकर के केमिकल का छिड़काव किया जा रहा है, उस पर बीजेपी सीधे तौर पर कह रही है कि लोगों के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, उस पर क्या कहेंगे सर?
ये I think question concern minister से पूछेंगे तो अच्छा होगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। हमारे साथ kailashgehlot, जिनका साफ तौर पर कहना है कि chhath की इस बार की जो तैयारियां हैं वो बहुत खास होने जा रही हैं और सही तरीके के इंतजाम जो हैं वो इस बार दिल्ली के घाटों पर जो है वो देखने को मिलेंगे।